क्या आप भी बालों के झड़ने से बहुत ज़्यादा परेशान हैं? तो आज मैं आपको ऐसी टिप और हेयर फॉल से रिलेटेड एंड बालों को लॉन्ग करने के लिए एक बेस्ट रेमेडी शेयर कर रही हूँ। तो आपको क्या करना है, आपको लेना है आंवला रीठा शिकाकाई। ये आपके बालों को जड़ से मजबूत भी करता है, नेचुरल आपके बालों में कंडीशनिंग भी करता है और आपके बालों को एक अच्छा टेक्सचर देता है। आपके बाल यदि बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, लंबे नहीं हो रहे हैं, आपके बालों में बहुत ज़्यादा ईचिंग हो रही है, बालों में बहुत ज़्यादा खुजली, डेंड्रफ, इन सारी प्रॉब्लम को दूर करता है। आंवला आपके बालों को काला करता है जड़ से, और यदि आपके बालों में ग्रे हेयर की प्रॉब्लम है तो वो भी दूर हो जाती है।
और रीठा आपके बालों को नेचुरली शैम्पू करने का वर्क करता है। इसमें बहुत ज़्यादा झाग होता है। ये आपके बालों को अच्छे से शैम्पू का वर्क करता है। आप चाहें तो इसको वीक में तीन से चार बार ज़रूर यूज़ करें। आपके बालों में बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है तो ये हेयर फॉल को कंट्रोल कर देगा और आपके बालों से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम को दूर कर देगा। तो आपको क्या करना है, आंवला रीठा शिकाकाई तीनों को आपको भिगो के रख देना है ओवरनाइट, रात भर, और इसे ढककर आपको रख देना है। और ये आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा कुदरत का गिफ्ट है। ये आपके बालों के लिए तो वरदान है। यदि आप इसका यूज़ करेंगे तभी आपको पता चलेगा ये आपके बालों के लिए कितना ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो नेक्स्ट डे आप देख सकते हैं, नेक्स्ट डे इस तरह से पूरी तरह से गल जाएगा। तो आपको क्या करना है, रीठा में जो सीड्स होते हैं उनको आपको निकाल देना है और इस तरह से इसमें सीड्स होते हैं, इसे निकाल देना है और इनको अलग कर दें। आप चाहें तो आपको क्या करना है, सीड्स निकाल के आप इसको मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड करके और फिर आप इसको बालों में hair pack होता है इस तरह से अप्लाई करके आधे से दो, आधे घंटे या एक घंटे रख सकते हैं। उसके बाद में आप वॉश भी कर सकते हैं, इससे भी आपके बालों का झड़ना रुकेगा। तो आप देख सकते हैं रीठा में कितना झाग होता है। ये नेचुरली आपके बालों को बहुत अच्छे से ट्रीट करेगा, आपके बालों को झड़ने से भी बचाएगा और ये homemade shampoo की तरह वर्क करेगा। तो केमिकल फ्री शैम्पू आप भी ज़रूर यूज़ करें और अपने बालों को स्ट्रॉन्ग बनाएं। आप देख सकते हैं इसमें कितना झाग आ रहा है। तो मैंने क्या किया है, इसको अच्छे से आ, सारे सीड्स निकाल लिए हैं और जो रीठा होता है, रीठा आपके बालों को नेचुरली कंडीशनिंग कर देता है। और जो शिकाकाई होता है, ये इमली होती है उसी तरह से होता है, इसमें बिल्कुल छोटे-छोटे सीड्स होते हैं तो वो ईज़िली मिक्सी में ग्राइंड हो जाते हैं।
तो बस रीठा के आपको सीड ज़रूर निकालना है, नहीं तो आपका मिक्सी ख़राब हो जाएगा, ग्राइंडर। तो आप देख सकते हैं इस तरह से झाग आएगा और आप चाहें तो इस तरह से भी आप इसको छान कर स्टैंड करके आप अपने बालों को धो सकते हैं डेली। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर क्लिक करें, जिससे मेरे वीडियो के आने वाले न्यू नोटिफिकेशन आपको मिल जाएं। और वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक एंड कमेंट करके ज़रूर बताएं। और यदि आपको herbal shampoo घर में किस तरह से बनाना है ये वीडियो वॉच करनी है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। मैं नेक्स्ट वीडियो आपको herbal shampoo से रिलेटेड बनाकर दूंगी। तो आप देख सकते हैं इसमें बहुत ज़्यादा झाग आ गया है। आप इससे अपने बालों को वॉश कर सकते हैं स्टैंड करके, और फिर आप जो ये बच जाएगा इसमें पानी डाल के आप फिर से रख सकते हैं। नेक्स्ट डे फिर आप इसी से हेयर वॉश कर सकते हैं। दो बार आप इसको ईज़िली यूज़ कर सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो।
तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड कमेंट करके ज़रूर बताएं। और नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ में शेयर करूंगी herbal shampoo होममेड किस तरह से बनाना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care. Video full watch करने के लिए thank you.